दोस्तों, ये दुनिया स्मार्ट होती जा रही है। आप ये वीडियो भी स्मार्टफोन पे ही देख रहे होंगे। कुछ लोग कंप्यूटर पे देख रहे होंगे, लेकिन उनके पास भी स्मार्टफोन होगा ही। तो बिजली कंपनी भी स्मार्ट हो रही है और स्मार्ट मीटर घर घर लगा रही है बिहार में भी। तो आज हम लोग स्मार्ट मीटर को कैसे recharge करते हैं इसको देखेंगे। तो सबसे पहले आपको Bihar Bijli smart meter app download करना पड़ेगा playstore से। जैसे आप लिखेंगे, आप ऊपर देख रहे हैं, मैं इसको डाउनलोड कर रहा हूँ। डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल खुद ब खुद हो जाता है, बस आपको ओपन करना है। तो ये स्क्रीन आपका ओपन होगा। इसमें यूज़र नेम जो है आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही होता है और पासवर्ड आप डाल के साइन इन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार यूज कर रहे हैं तो आपको इसको रजिस्टर करना पड़ेगा। इसमें है कंज्यूमर नंबर जो आपका है और उसके बाद बिल में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो डालना पड़ेगा और एक ईमेल डाल के आप नेक्स्ट कीजिएगा। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को जब आप इसमें इंटर कर देंगे तो आपका यूजर रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और अब आप इस मोबाइल ऐप को यूज कर सकते हैं। अर्थात prepaid smart meter जो है उसकी सारी एक्टिविटी आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ मैं एक बात और बता दूं, ओटीपी जैसे ही आप इंटर करेंगे उसके बाद आपको पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा, जो कि आपका पासवर्ड ऐप को खोलते वक्त यूज होगा, इसीलिए अच्छा से पासवर्ड आप यहाँ रख लीजिए। रजिस्टर्ड कर लेने के बाद अब आप साइन इन कर सकते हैं। यूजर नेम में मैंने बताया ही था, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो होता है वही आपको डालना है और जो पासवर्ड आपने रखा है वो दीजिए और उसके बाद साइन इन कीजिए। साइन इन जब आप कर लेंगे तो आपका होम स्क्रीन में ये आएगा, जो आपका करंट बैलेंस है वो दिखेगा इस prepaid meter का, और लास्ट recharge भी यहाँ दिया हुआ है। देखिए मैंने 2000 recharge किया था 17 जून को, और उसके बाद ये monthly average unit, highest unit, अब पिछले 12 महीने का ये सब भी दिखाया गया है। तो अब हम लोगों को तो recharge करना है, तो दाईं तरफ जो आप ऊपर देख रहे हैं ये थ्री लाइंस, इसको आप क्लिक कीजिए। देखिए दाईं तरफ आप सारे लिस्ट देख सकते हैं, जैसे पहला है जो आपका यूज है उसको देखने का, फिर आपका bill view and pay my bill, इससे भी आप कर सकते हैं। फिर एनर्जी कैलकुलेशन है, आप जानते हैं स्मार्ट prepaid meter में जो है पर डे के हिसाब से कटता है, तो आपका एनर्जी कैलकुलेशन बता देगा। प्रीवियस ईयर से भी कंपेरिजन कर सकते हैं, और फिर कोई शिकायत है तो आप यूटिलिटी में कंप्लेन भी कर सकते हैं। उसके बाद recharge का आता है, और recharge ही हम लोग करेंगे। कुछ और ऑप्शन है उसके नीचे आप देख रहे हैं, पासवर्ड चेंज करने का, पेमेंट लोकेशन वगैरह वगैरह देखने का। तो चलिए recharge पे हम लोग क्लिक करते हैं। तो जैसे ही recharge पे क्लिक करते हैं, देखिए ये आ गया। आपको जितने रुपये का recharge करना है वो आप कर सकते हैं। चलिए मैं फिर से 2000 रुपये का ही recharge कर सकता हूँ। 2000 मैंने डाल के नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक किया। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए आ गया। आप जिसे पेमेंट करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग। मैंने नेट बैंकिंग चूज किया और चलिए मैं एसबीआई चूज करता हूँ, State Bank of India choose करता हूँ। मेक पेमेंट पे मैंने क्लिक किया और इस पे क्लिक करने पे एसबीआई का यूजर आईडी और पासवर्ड अब मुझे डालना पड़ेगा। आईडी पासवर्ड डालने के बाद मैंने ओके किया, फिर मुझे ओटीपी आया और मैंने ओटीपी डाल के कंफर्म किया और कंफर्म किया तो देखिए मेरा ये पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। अब फिर से ये आपको बैक नहीं करना, ये खुद ब खुद होगा। आपको यहाँ बैक वगैरह करने से फिर पेमेंट में दिक्कत आ सकती है। देखिए पेमेंट सक्सेसफुल हो गया, ये लिख दिया। और अब मैं यहाँ ओके करता हूँ, या बाईं तरफ आप ऊपर देख रहे हैं ओपन इन ऐप, तो ओपन इन ऐप करेंगे तो फिर आपका ऐप खुल जाएगा। मैंने इसी में ओके किया तो ये वेब पोर्टल खुल गया। तो इसको आप पूरी तरह काट के भी हटा सकते हैं। देखिए मैंने जो पेमेंट किया एसबीआई से भी मुझे मैसेज आ गया। तो आप इसको कम्प्लीटली काट के आप फिर से ऐप खोल लीजिए। चलिए मैं बाईं तरफ ऊपर जो है ओपन इन ऐप पे मैं क्लिक करता हूँ। देखिए ये वेब पेज नहीं आया, फिर मैंने बैक किया तो मेरा आ गया। और करंट बैलेंस देखिए मैंने 2000 recharge करवाया और मेरा करंट बैलेंस अठारह सौ पचपन रुपया आया। ये कैसे हुआ बताइए? फोर्टी थ्री रुपीज़ बैलेंस आपने भी देखा था। तो चूंकि आज मेरा बिल डेट है मेरे एमआरयू का, जिस एमआरयू में है मेरा मीटर, तो बिल का जो एडजस्टमेंट हुआ होगा वो एडजस्टमेंट अभी हुआ है। तो देखिए अभी लास्ट recharge में मेरा दिखा रहा है, जो अभी अभी मैंने इसको recharge किया है दो हज़ार रुपया से। और ये करंट बैलेंस तो बढ़ना चाहिए, दो हज़ार फोर्टी थ्री होना चाहिए, क्योंकि फोर्टी थ्री रुपीज़ पहले से था, लेकिन ये घट के अठारह सौ पचपन रुपया तेईस पैसा हुआ। ऐसा क्यों हुआ? ये एडजस्टमेंट है, और वो क्या एडजस्टमेंट है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।